तो आखिरकार एक हफ्ते के वेट के बाद she Hulk का अगला एपिसोड आ गया है। वैसे अगर मैं बात करूँ पिछले एपिसोड की तो कुछ ज़्यादा खास नहीं था, लेकिन हाँ एंड में हम लोग को डेयर डेविल की हिंट दे दी गई थी। लेकिन अगर हम लोग बात करें आज के एपिसोड की तो हाँ ये पहले वाले से तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गया है और हम लोग को बहुत कुछ डिटेल पता चली है। हालांकि अगर हम लोग बात करें डेयर डेविल की तो एक तरीके से ऑडियंस के हाइप को बढ़ाने के लिए उसे लाया गया है। यहाँ पे इन सब के अलावा काफ़ी नए कैरेक्टर्स भी रिवील हुए हैं जो आज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए कि आप she Hulk के इस आज के एपिसोड को पाँच में से कितना स्टार देंगे। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBoK Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल लाइव डेट से। अब दोस्तों यहाँ पे शो की शुरुआत होती है एक वेडिंग इन्विटेशन से, जो कि यहाँ पे जेनिफर की बचपन की दोस्त लूलू से भेजती है और यहाँ पे वो जेनिफर को ब्राइड्समेड बनाना चाहती है। अब यहाँ पे सब कुछ सही चल रहा है। जेनिफर की जो दूसरी दोस्त है निकी, वो उसे उस पार्टी में ना जाने का सजेशन देती है। जेनिफर को भाई जाना पड़ता है। इन सब के बाद दोस्तों वहाँ पे वो she Hulk बन के जाती है, लेकिन उसकी दोस्त लुलु को ये पसंद नहीं आता है क्योंकि सबकी नज़रें उस पर थी। आखिरकार ये उसी की वेडिंग है और यहाँ पे उसके कहने पे वो वापस से जेन में बदल जाती है। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करने वाली बात यह है कि यहाँ पे जो ड्रेस में वो she Hulk बनी थी उसी में वो जेनिफर बन जाती है। यानी दोस्तों यहाँ पे उसने अपना काम काफ़ी बढ़िया तरीके से किया है। वही जो उसका ड्रेस डिज़ाइन कर रहा था, यानी कि वो कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर। इन सब के अलावा निकी एक केस पे काम कर रही है और यहाँ पे हम लोग को एक वियर्ड सा आदमी मिलता है जिसके ऊपर कई केसेस लगे हुए हैं। उसने काफ़ी शादी की है, ये है वो है, और तो और वो अपने आप को मरा हुआ भी साबित किया है। बाद में पता चलता है दोस्तों उसके पास एक सुपर पावर है जो कि है इमॉर्टैलिटी। उसके अकॉर्डिंग वो बिल्कुल मर नहीं सकता है और पहले उन लोग मानने से मना कर देते थे, लेकिन उसने ये करके दिखाया। हालांकि दोस्तों आगे जाके हम लोग को she Hulk के एपिसोड में और भी ऐसे सुपर ह्यूमन दिखाई देंगे जिनके पास काफ़ी वियर्ड तरीके की ताकत होगी और उनमें से एक ये भी है। इन सब के अलावा दोस्तों हम लोग को वेडिंग का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे टाइटेनिया की भी एंट्री हो जाती है। ये सब देख के जेनिफर बिल्कुल भी खुश नहीं होती है, लेकिन टाइटेनिया का ये मानना है कि वो लड़की वालों की तरफ से नहीं बल्कि लड़के वालों की तरफ से है। और यहाँ पे सब लोग अपना काम करने लगते हैं। वही दूसरी में केस का अलग पार्ट दिखाया जाता है, लेकिन उस पर आज हम लोग उतना ध्यान नहीं देंगे। हम लोग आते हैं वापस से जेनिफर के केस पे। अब यहाँ पर दोस्तों टाइटेनिया उसे सबक सिखाना चाहती है, लेकिन बाद में जो जेनिफर है वो she Hulk बन के उसे ही बिगाड़ देती है और एक तरीके से टाइटेनिया अपनी बेइज्जती करवा के निकल जाती है। ऊपर से लूलू जो उसकी फ्रेंड है वो वापस से she Hulk को देख के काफ़ी खुश होती है क्योंकि उस समय वो काफ़ी टल्ली हालत में थी। यहाँ पे दोस्तों लेकिन एक चीज़ नोटिस करने वाली बात यह है कि यहाँ पे जो साइड पे हम लोग देखे थे कि इमॉर्टल मैन कैसे गिरा था, उसकी वीडियो आ रहे थे, उसी साइड पे काफ़ी लोग she Hulk का काफ़ी मजाक उड़ा रहे हैं और एक तरीके से उसकी जान को खतरा भी है। ये मैसेज निकी जेनिफर वॉल्टर्स तक पहुंचा देती है। और हम लोग यहाँ पे जेन को ये भी देखते हैं कि वो ब्रूस को वॉइस मैसेज सेंड कर रही है, लेकिन आप लोग तो जानते हैं कि अभी जो अपना करंट हल्क है वो कहाँ पे है और वो जेनिफर के क्वेश्चन के जवाब नहीं दे सकता है।
लेकिन मज़े की बात हम लोग को ये पता चली है कि यहाँ पे जेनिफर को कोई तो दूर से देख रहा है और वो एक तरीके की लैब लग रही है। और यहाँ पे अगर आप लोग मॉनिटर पे देखेंगे तो वहाँ पे हल्किंग लिखा हुआ है। अब एक चीज़ कंफर्म है, ये जो कैरेक्टर है ये भी आने वाला है और हो सकता हो ये यंग एवेंजर्स टीम का पार्ट हो। अगर हम लोग कॉमिक बुक पढ़ेंगे तो जो हल्किंग है वो एक तरीके से क्री और स्क्रल का हाइब्रिड है और यहाँ पे उसके पास हल्क की भी ताकत आ जाती है। लेकिन ये तभी पॉसिबल होगा marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में जब उसके पास जेनिफर का ब्लड सैंपल आएगा। लेकिन यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आखिरकार हल्किंग को कौन बनाना चाहता है, इसके पीछे क्या हो रहा है। यहाँ पे बहुत लोग का ये मानना है कि आगे जाके हम लोग को लीडर भी देखने को मिल सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से वो बचा के रखा गया है कैप्टन अमेरिका फोर के लिए। वो इतनी जल्दी तो हम लोग को दिखाई नहीं देगा। लेकिन अगर हम लोग बात करें इस कैरेक्टर की तो इसका आना एक चीज़ तो कंफर्म करता है, आगे जाके ये जो शो है वो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। कॉम्बिनेशन और डेयरडेविल इनका तो अभी तक हम लोग को ठीक से पता ही नहीं चला है। हालांकि हम लोग को ऐसी काफ़ी क्लिप्स दिखाई गई हैं जहाँ पे जेनिफर और डेयरडेविल के बीच में बैटल भी होती है, यानी कि she Hulk के बीच में। लेकिन दोस्तों अभी मुझे लग रहा है डेयरडेविल को बिल्कुल के आखिरी एपिसोड के लिए बचा कर रखा गया होगा। और ऊपर से यहाँ पे पहले कंफर्म हो चुका है डेयरडेविल का जो भी अपीयरेंस होगा वो she Hulk के बस एक ही एपिसोड में होगा, उसके बाद नहीं। ऊपर से अबोमिनेशन भी हम लोग को उसके मॉन्स्टर रूप में दिखाई दिया है, वो भी एकदम खुला। अब पता नहीं सब कब दिखाया जाएगा। लेकिन अगर हम लोग बात करें हल्किंग की तो वो जो कैरेक्टर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है और उसकी हिस्ट्री को सही से बताना पड़ेगा। यानी दोस्तों क्या आगे जाके हम लोग को she Hulk के एपिसोड में स्क्रल भी दिखाई देंगे? ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बात करें अगर हम लोग इमॉर्टल मैन की तो आखिरकार वो है क्या? क्या एक्सपेरिमेंट से उसे कोई सुपर पावर मिली है या फिर वो एक म्यूटेंट है? तो दोस्तों अगर यहाँ पे हम लोग कॉमिक बुक पे ध्यान देंगे तो वो हम लोग कह सकते हैं वो म्यूटेंट ही है। लेकिन क्या आप लोग यहाँ पे एक बात जानते हैं, कॉमिक बुक में उसे थोड़ा यंग दिखाया गया है, लेकिन अगर हम लोग बात करें she Hulk के इस एपिसोड की तो काफ़ी ओल्ड हो चुका है। यानी दोस्तों अगर वो 80-90 साल तक भी ज़िंदा रहा होगा तो क्या वो बूढ़ा होता जाएगा लेकिन कभी मरेगा नहीं? ये सबसे इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हो जाता है, क्योंकि बात करें इमॉर्टैलिटी की वो तो इसके साथ हमेशा रहेगी। अब यहाँ पे इसका जो टीम अप है अगर ये यंगर वर्जन का होता तो डेडपूल के साथ भी हो चुका है, लेकिन सिनेमैटिक यूनिवर्स में मुझे लगता है इसका रोल बस यही तक था। यहाँ पे marvel ने एक अजीब सी हाइप बनाने की कोशिश की है कि सिनेमैटिक यूनिवर्स में हम लोग को और भी म्यूटेंट्स दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पे अगर हम लोग बात करें टाइटेनिया के सुपर पावर्स की तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, अगर आप लोग सीक्रेट वॉर्स की कॉमिक बुक पढ़ेंगे तो यहाँ पे डॉक्टर डूम के पास एक स्पेशल डिवाइस था जो कि असल में एक एलियन टेक्नोलॉजी थी, जिसकी वजह से टाइटेनिया जो कि काफ़ी कमज़ोर लड़की थी उसे सुपर पावर मिल गई थी। लेकिन दोस्तों अभी तक सिनेमैटिक यूनिवर्स में हम लोग को टाइटेनिया की हिस्ट्री के बारे में कुछ नहीं पता चला है। हाँ, लेकिन इस एपिसोड में उसके दांत ज़रूर ख़राब हो गए हैं, वो वापस ज़रूर आएगी she Hulk से बदला लेने। लेकिन क्या ये किसी के साथ मिली हुई है जो कि she Hulk का ब्लड सैंपल चाहता है? ये अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है, क्योंकि दोस्तों अगर ऐसा होता तो टाइटेनिया मौके का फ़ायदा उठा के जेनिफर का ब्लड सैंपल ले सकती थी, जब उस समय वो उल्टी कर रही है। और मुझे नहीं लगता कि टाइटेनिया के इतने डीप मोटिव हो सकते हैं, लेकिन हाँ ऐसी पॉसिबिलिटी बनती है कि आगे जाके जो सीक्रेट आइडेंटिटी जिसे she Hulk का ब्लड सैंपल चाहिए वो टाइटेनिया को कुछ समय के लिए रिक्रूट कर ले और अपने साथ मिला ले कि वो किसी तरह उसका ब्लड ले सके। अगर आप लोग नोटिस करेंगे उसने एक अलग से सीरिंज बनाई थी कि पहली वाली जो सीरिंज है जो कि टूट चुकी थी उससे ज़्यादा ताकतवर लग रही थी। अब मे बी ये सीरिंज का काम ये होगा, अगर गलती से जेनिफर वापस से she Hulk बन जाती है तब भी ये सीरिंज उसकी बॉडी के अंदर जाके वो चीज़ ले सके जो कि उस विलन को चाहिए। अब देखते हैं कि इसकी आइडेंटिटी कब रिवील होती है। यहाँ पे तो सुनने में ये भी आ रहा था कि she Hulk का जो आखिरी एपिसोड आएगा जो कि हम लोग को अक्टूबर में देखने को मिलेगा, वहाँ पे हम लोग को एक नहीं बल्कि कई टाइप के हल्क के वर्जन दिखाई देंगे। जैसे कि अगर यहाँ पे बात करें हल्किंग की, तो अगर वो लोग कामयाब हो जाते हैं उसे बनाने में, यानी कि पहले से वो स्क्रल और क्री का हाइब्रिड है, ऊपर से उसके पास हल्क का सैंपल भी आ जाता है जिससे उसके पास हल्क की ताकत आएगी लेकिन दिमाग अपने कंट्रोल में होगा, तब तो दोस्तों यहाँ पे एक कैरेक्टर हो ही गया। बात करें अगर हम लोग दूसरे की तो वो हो सकता है हल्क का बेटा सकारो। और अगर हम लोग बात करें रेड हल्क की पॉसिबिलिटी की तो मुझे नहीं लगता इसकी कोई भी इंडिकेशन है। भले उनके एक्टर की डेथ हो चुकी हो, लेकिन जनरल रॉस का कैरेक्टर अब भी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में जिंदा है और एक साथ अगर उनको इतने टाइप के हल्क दिखाई देंगे तो उनका क्या हालत होगा। ऊपर से अगर उनको भी she Hulk का ब्लड सैंपल मिल गया तो शायद वो रेड हल्क बन सकते हैं। बस हम लोग को एक नई कास्टिंग चाहिए। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी she Hulk के इस एपिसोड से। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपने व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।